Punjab national bank चार परसेंट टूटा शेयर, क्यू दो में अच्छी बिजनेस ग्रोथ का नहीं दिखा असर। पीएनबी की ओर से शेयर बाजारों को दी गई सूचना के मुताबिक 30 सितंबर 2023 तक उसका कुल कारोबार प्रोविजन 22.53 लाख करोड़ रुपए का रहा, जो सालाना आधार पर 11.3% ज्यादा है। पीएनबी द्वारा दिए गए ग्लोबल ग्रोस एडवांसेज का आंकड़ा 30 सितंबर 2023 तक सालाना आधार पर 13.8% बढ़कर 9.4 लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया। गुरुवार 5 अक्टूबर को Punjab national bank के शेयरों में 4% से ज्यादा की गिरावट दर्ज की गई। जुलाई से सितंबर 2023 तिमाही में एडवांसेज, डिपॉजिट्स समेत पूरे कारोबार में अच्छी ग्रोथ हासिल करने के बावजूद शेयरों को रफ्तार नहीं मिल सकी। बीएसई पर 5 अक्टूबर को सुबह शेयर बढ़त के साथ अस्सी दशमलव आठ चार रुपये पर खुला, लेकिन दोपहर होते होते यह लाल निशान में आया और पिछले बंद भाव उनासी दशमलव आठ शून्य रुपये से चार दशमलव पाँच प्रतिशत की गिरावट दर्शाता हुआ छिहत्तर दशमलव तीन पाँच रुपये पर आ गया। एनएसई पर शेयर अस्सी दशमलव सात शून्य रुपये पर खुला, फिर पिछले बंद भाव उनासी दशमलव सात पाँच रुपये से चार दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट के साथ छिहत्तर दशमलव दो पाँच रुपये पर आ गया। पिछले एक साल में पीएनबी का शेयर 115% से ज्यादा चढ़ा है। पीएनबी की ओर से शेयर बाजारों को दी गई सूचना के मुताबिक 30 सितंबर 2023 तक उसका कुल कारोबार प्रोविजन बाईस दशमलव पाँच तीन लाख करोड़ रुपए का रहा, जो सालाना आधार पर ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत ज्यादा है। पिछले साल सितंबर के आखिर तक तक कंपनी का कुल कारोबार बीस दशमलव दो तीन लाख करोड़ रुपए का रहा था। वहीं जून तिमाही के आखिर तक यह बाईस दशमलव एक चार लाख करोड़ रुपए था। सितंबर तिमाही के आखिर तक बैंक के कुल डिपॉजिट सालाना आधार पर नौ दशमलव सात प्रतिशत बढ़कर तेरह दशमलव शून्य आठ लाख करोड़ रुपए हो गए, जो एक साल पहले ग्यारह दशमलव नौ तीन लाख करोड़ रुपए रहे थे। तीस जून 2023 तक बैंक में डिपॉजिट बारह दशमलव नौ सात लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया था। करंट और सेविंग्स अकाउंट डिपॉजिट 30 सितंबर 2023 तक सालाना आधार पर दो दशमलव छह प्रतिशत बढ़कर पाँच दशमलव तीन आठ लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गए, जो एक साल पहले इसी तारीख तक पाँच दशमलव दो चार लाख करोड़ रुपए थे। 30 जून 2023 तक ये डिपॉजिट पाँच दशमलव तीन शून्य लाख करोड़ रुपए पर थे। एडवांसेज में कितनी ग्रोथ? पीएनबी द्वारा दिए गए ग्लोबल ग्रोस एडवांसेज का आंकड़ा 30 सितंबर 2023 तक सालाना आधार पर तेरह दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर नौ दशमलव चार लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया। एक साल पहले इसी तारीख तक यह आठ दशमलव तीन शून्य लाख करोड़ रुपए और 30 जून 2023 तक नौ दशमलव एक छह लाख करोड़ रुपए था।
वहीं डोमेस्टिक एडवांस सितंबर के आखिर तक तेरह दशमलव नौ प्रतिशत बढ़कर नौ दशमलव शून्य सात लाख करोड़ रुपए हो गए, जो एक साल पहले सात दशमलव नौ छह लाख करोड़ रुपए और तीस जून दो हज़ार तेईस तक आठ दशमलव आठ दो लाख करोड़ रुपए थे।